स्वायम सहायता समुकी महिनाओं को मेरे तरब से नमस्कार आप सभी को हमारे प्रेणना टीवी चेनल के तरब से भी दिदी नमस्कार अगर अभी तक आपने हमारे प्रेणना टीवी चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दिदी तो जल्द ही सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंसरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दिदी आप सभी को उगत कर दिया जाएगा तो प्लीज आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे प्रेणा टीवी चैनल को जरूर सस्क्राइब कर ले अगर दिदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आप से निवेदन है कि पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल न भूले साथ ताहिक बैठक, साथ ताहिक बचत, आंद्रिक उधार, समय सुनवापसी लेखा जोखा इन पंच सूत्रों का करे पालन और अपने समू को रखे सक्री क्योंकि सक्री समू को ये नोगलाब दिया जाता है और वरिता भी मिलती है तो चलिए देदी जादा ना बात कर दोए में टपी की तरफ आते हैं जैसा कि आपने हमारे थमने में देखा है सभी के लिए यह बहुत बड़ी खुस खबरी है कि एक मुफ्त समाधान योजना चलाया जा रहा है जीहां उत्तर परदेश में वक्ताओं के बकाया बिल पर राहत देने के उतेश से सरकार द्वारा बकाया बिल्ली विभाग सोब प्रतिसत की छूट लेकर आई है इस उत्तर परदेश सरकार द्वारा ग्रामीर छेत्र के समस्त LMV2 LMV4B निजी संस्थान LMV6 स्रेडी की वकायदारों को उनके विद्धुत बिल पर दिनाक 21 अक्टूबर 2021 तक बिजली बिल सर चार्जर के रूप में लगाई गई है धनरासी में 100% की छूट दी जा रही है सरकार बिजली माफी योजना के तहत बहुत सीही सीमित समय दी है जो की जिन सभी के बकाया रासी आया है उन सभी का ही माफी की जाएगी सरकार की तरफ से चारों की जाने वाली एक मुफ्स्त समाधान सर्चार्ज माफी योजना दोज़र कैस जीहां एक कैस अक्टूबर दोज़र कैस से 30 नवंबर दोज़र कैस तक लागू किये जाएंगे इच्छुब व्यक्ति इस योजना में अपना पंजीकरण करवाने के लिए नजदी की जीहां दीदी नजदी की CSC सेंटर पर अपना रजिस्टेशन करवाना होगा या वो खुद आनलाइन के माध्यम से अपना पंजीकरण कर सकते हैं उसके बाद इस योजना का लाव उठा पाएंगे वरना नहीं मिल पाएंगे इस योजना का फायदा UPPCL से प्राप्त हुई जनकारी के अनुसार अभी भी भारत में ही घरेलू उपभोकताओं में इस्तित क्रिशी बिजली उपभोकताओं के लिए आसान किस्तों में योजना हुआ किसान राजस्थान लागू की गई थी जिन उपभोकताओं ने उड़त की अरुस्था में पंजीकरण कराया था एवं जिसके द्वारा लगातार ने धारित किस्त जमा की जा रही है विवस्था एवं अधोगिक उभोकताओं को अधिकार में छूट का लाव दिये जाने है तू योजना लागू की गई है मीटर नसीमा के कारण इस प्रकार की विवस्था की एक साथ सेरनी में लापाना संभव नहीं हो पाता है अतावस सकता की सरकार द्वारा जब कोई भी चलाई जाए तब उसी उस्साह का अवधी में उसका लाव उठा लिया जाए वरना बाद में कोई थे क्या कोई समय नहीं होता खत्म होने की यह कोई लागू की गई है इसके बाद सायद आपको फाइदा मिल सके या ना मिल सके कैसे मिलेगा एक मुस्त समाधान बिजली बिलब्याज माफी योजना का लाव जाने विस्तार से वीडियो में जी हाँ इस योजना की अंतरगत लाव उठाने के लिए वीडियो वक्ताओं को अपनी नजदी की छेत के उपखंड कार्याला यानी की कामन सर्वी सेंटर पर संपर कर सकते हैं और इस योजना की जानकारी है तु आप विद्धुत विभाग के टोन फ्री नंबर 1912 पर संपर कर सकते हैं 1912 की काल पर आप मुफ्त समाधान बिजली बिल ब्याज माफी योजना की अतरगत बिल माफी योजना का फायदा लेने प्रबात कर सकते हैं और आपको पूरी तरह बताई जाएगी इस योजना को फायदा कैसे लेना है तो आप सबी दिद्यों को बता दूँ कि ज़्यादा परिशान होनी की जरूरत नहीं है दिद्य अगर आपका बिल बहुत अधिक हो गया है और आप भर नहीं पा रही है तो इस जी हाँ इस एक मुस्त समाधान योजना का लाब जरूर उठा ले आपको अपने नजदी की ही का कामन सर्विस सेंटर पर जाना है जी हाँ देखेंगी आपके आसपासी सेंटर होगा वहाँ पर जाईए उनसे अपने बिल का रेजिट्रेशन जरूर करवा ले और बिजली बिल माफी का जो योजना चल रहा है उसका लाब आप जरूर उठा ले यूबी बिलि बिल माफी एक समाधान योजना के अंतरगत लाब उठाने के लिए उप भोगताओं को अपने नजदी की पावर हाउस पर या जण सेवा केंद से संपर करका सकते हैं हम तो दीदी आपसे ही कहेंगे कि आप पाउर हाउस पे न जाकर जन सेवा केंद से संपर्प करें क्योंकि आपका कोई पैसा नहीं लगेगा सिर्फ रजिस्टेजन हो जाएगा यदि आपको अपने आसपास के कामन सर्वी सेंटर की जानकारी आपको नहीं है तो आप किसी से भी पूर सकते हैं अपने आसपास से जी हाँ आपको तुरंत आपके नज़ीज की CAC बटा चल जाएगा पैसे नहीं भर पा रही हैं तो आप सब इसे निवेदन है कि आप अपना खुद का विजली बिल जरूर कम करवा लेजी एक मुस्त समाधानी उजना का लाब आप जरूर उठा ले अपने नजदी की सर्विस सेंटर पर जाकर एपलाई जरूर कर दे आपको इधर उदर भटकन की ज़रूरत नहीं है दिदी हम जानते हैं कि ग्रामीड लाकों में जो भी दिदिया है वो पढ़ी लिकी कम होती हैं वो परशान हो जाती है कि इसी एजना का लाब हम कैसे उठाएं तो आप को इधर दर भटकना रही है आप अपने नजदी की ही सिसी सेंटर पर जाकर यह का कारे करवा सकते हैं तो चलिए आज की विडियों बस इतना ही धन्यवाद जाते जाते एक वर्फिर करना चाहूंगी इस समझे मेरे विडियो को देख रहा है दीदी या भाई या अगर आप गुरामीड लाकों में रहते हैं तो आप हमारे इस चैनल प्रेंड़ना टीवी च की जाती है तो आप से निवेदर है कि आप हमारे दूसरे चनल प्रेंड़ना टीवी चनल सहरी को जरू सब्सक्राइब कर लें तो चलिए आज के विडियों मसेतना ही धन्यवाद जय आजी विका